हर्याना से है योग राज जी स्वागत है आपका जी बताइए सर सर दुबारा से बोलिए थोड़ा तेज अवाज में बात कीजिए एर केली एर केली बाव के एर में पैर में गंजापन में आया ता जी गंजापना रहा है किती आयू है आपकी 45 आयू हाँ अपना खूब ख्याल लगिए मल्टी विटामिस वगरा के इस्तमाल किया करिए दो तीन खजूर सुबा दो तीन खजूर शाम को खाया करिए और एक आता है गौन मौरिंगा सफेद गौन मौरिंगा सफेद वाला ही लेना असली सफेद वाला होता है हम दुकान दारों पास जाते हैं तो वो लाल सा या पीला सा कुछ दे देते हैं लेकिन यह सफेद भी ऐसा होता है ओफवाइट जैसे बर्फी होती है न मिठाईयों में ऐसा होता है यह एक गिराम रोजाना लीजे और पानी में मिलाकर दूद में मिलाकर या सबसे अच्छा नारियल पानी में मिलाकर रोजाना एक बार पिलिया करिए एक गिराम तो आपको फाइदा होना मुम्किन है आगरा से हैं रूबी स्वागत है आपका बताईये मैं यह मुझे ना पेट में सूजन है पेट में सूजन है रूबी कितनी उमर है आपकी मैं टीवी मत सुनी अपनी उमर बता दीजिए यह मेरी पच्छी पच्छी साथ दिखिए सौफ धनिया सौफ धनिया और आवला यह तीन चीजे लेकर सौसो गिराम पॉडर बना लीजिए और इसका एक चमच खाईए इसमें एक आता है नमक जैतूल यह नमक बिलकुल देखने में नमक जैसा होता है लेकिन साद में नमक जैसा नहीं होता नमकी नहीं होता ये ऐसा खारप सा होता है या हलक ऐसा कड़वापन ये इसकी पहचान है ये नकली बहुत मिलता है असली लीजे सौ ग्राम लीजे नमक जैतून अलग रखी इसे एक चमच ये जो तीन चीजे मैंने वताई धनिया आवला और सौफ इसका पौडर एक चमच और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आए इसमें मिलाकर तिन में दो बार खाने से अदा गंटा पहले खा लिया करें आपको फा हलो हलो जी सर अपना प्रशन कर लिजी जी मैडम मेरे बापा वो सांस की समस्या है सांस की दिक्कत है जी उनकी उम्र कितनी है उनकी उम्र है 68-69 साल पर जी जी पिटा ये बताईए कि सांस की समस्या दो वजा से होती है एक तो उन लोगों को होती जिनको खांसी बलगम, छीके, कफ आता है ये परिशानी है उनको या ये सब होता है होता है ठीक है ठीक है एक अच्छा सा नस्खा है अगर आप लिख लें पिटा जी के लिए सपिस्तान, उन्नाब, अलसी ये तीन दवाएं हैं सपिस्तान, उन्नाब, अलसी ये सौसो ग्राम खरीदें और तीस ग्राम इसमें पीपलें मिलानी हैं पीपलें को हिंदी में पीपला मूल भी कहते हैं ये गरम मसालों में पाई जाती हैं 30 गिराम पीपले और सपिस्तान उननाब अलसी 100-100 गिराम इनको पौडर बना दीजे और पिता जी को सवेरे निहार यानि खाली पेट एक चम्मच ये खिलाईए और गरम पानी पिला दीजे खटी चीजों से रोक दे उन्हें जब तक इलाज चलेगा 3-4 महीने भी लग सकते उ उनको फाइदा होना मुमकिन है अगले कॉलर है हिमाचल से राकेश शर्मा जी स्वागत है आपका नमस्कार मेडम जी नमस्कार सर अगीम साह सलम अदाव साहब आप भी हमारे साथ खूब जुड़े रहते हैं करनल साहब की तरह हमारी बैन की तरह पहले का नहीं करनल परमा जी मेरा तो स्वाब दो है सर बच छोट छोटा स्वाल एक तो इसा रगा देंगे जो आप बताते में पेट के लिए हम शौफ दनिया आमला और मेठी किसी किसी टैम में आप मेठी नहीं बताते सर मैं पूछना चाहता हूं कि मेठी के बिना भी ये उतने ही मतलों दूसरा सार रगातेंगे गौंद मरंगा तो यह थोड़ा जो है ना सर मैंने आपकी कंपनी से तोड़ी नमी है इसमें मतलों इसका पॉटर बगारा बनाना तो कैसे बनाए सब तीक है ठीक है हां कुछ मॉस्चराइजर हो गया होगा तो उसे धूप में रख दीजे आप फिर में ऐसा कड़क हो जागा फिर उसे फोड़ लें थोड़ा थोड़ा फिर उसका पॉटर बना लें और यह सवाल आपने बहुत अच्छा किया बहुत लोग सोचते होंगे करते नहीं सवाल यह कि मैं किसी में मैथी भी जरूर मिलवाता हूं किसी में नहीं मिलवाता है कि जैसा सवाल आपकी तरफ से आता है मैं उसके हिसाब से नुस्खा बदलता हूँ जिसे किसी को चर्बी भी बहुत है मोटा भी बहुत है कोई या हाजमा जादा अच्छा नहीं है तो मैं कहता हूँ जीरा मिला लो जीरे का काम हाजमा करना है और जीरा का छोका लगता है या आदमी एक दो रोटी ज्यादा खाता है, जीरा अगर खाने में डाल तो तब भी उसका हादमा बहुत ज्यादा हो जाता है, तो देखिए ये हैं तो सब आपके किचन की चीज़े, आप इन्हें जिस शकल में जानते हैं, मैं उस शकल में तो जानता ही हूँ, लेकिन मैं इनके असरात की शकल में जो इनका फाइदा है, मुझे वो नजर आता है, जब आप सवाल करते हो कि मुझे ये परिशानी है, तो मुझे इनके फाइदे मेरे सामने चलते हैं ऐसे, मेरे पास कुछ लिखावा नहीं है, जो कुछ है, मेरे तजर्बा मेरे यहां दिमाग में है, तो जैसी मेरे पास सवाल आता है, उसी मिलट के अंदर मुझे जवाब देना होता है, और वो पूरा सवाल के बदले में मेरे दिमाग जवाब देता है, इतनी चीज़ ये मिलाओ, इतनी चीज़ ये मिलाओ, हलाकि इनके बगएर भी नुसका बनाया जा सकता है, और बहुत बड लंबा लंबा नुषका है कि पच्चिस-पच्चिस-ठीस-ठीस दवाएं पूरे पेज पर लिखी वी हैं और यह मह toddli हैं कि वो ललिखते हैं मुश्ट डालो जाफ़ान डालो और अमबर डालो यह जाफरान कित्छी महिए है मैंने आज तक नहीं बताई जाफरान किसी को यह मुश्ट जो है वो बीस लाक रुपे किलो भी असली नहीं मिलेगी मैंने आज तक नहीं बताई अंबर यह मैंने आज तक नहीं बताई यह भी कम असकम बीस लाक रुपे किलो आता है तो वो नुस्वे कौन बनाएगा जो लाखों रुपे के हिंदुस्तान में तो गरीब ही है और ये हकीम लोग तो अमीरों के थे मैं तो गरीबों को मश्वरा देने के लिए उपस्तित होता हूं और मैं चाहता हूं कि जादातर आपके किचन से सारे नुस्वे बन है कि एक दो दवा तीन दवाओं से अपने किचन से ही ले और आदमी बनाए और सेहत मंध हो जाए अगर वो अच्छा आदमी है तो वो दूसरों की भी सेवा करें और मुझे भी दूआ दे आपकी दूआओं का तलबगार हूं आप बना लिया करिए और ये आपने बहुत अ अगले कॉलर है हर्याना से राजी इंद्र जी स्वागत है आपका जी नमस्कार सर मैं दोड़ी के अगराद आई जी कौन सी दवाई गौन सी आप इस्तमाल कर रहे हैं आप अजी आप डर्द कम हो गया था फिर से शुरू हो गया अच्छा कितने दिन से ले रहा है यह तो यह जी पर दूर्प पीशन हो यह अच्छा अच्छा फिकर ना करें कम हुआ था तो फिर कम हो जाया हम चाहिए उनके लिए हिदायत याद रखें कि यह सा वेस्टन ट्वालि जो शोचाले है वह वेस्टन होना चाहिए कुर्ची वाला और महनत ना करने दें जब तक यह दवा खा रहे हैं इन्हें कुछ महनत मत करने दें ना पहुंचा लगाने दें ना जाड़ू देने दें किचन का काम खड़े हो कि कर सकते हैं कितना भी महनत बिलकुर ना करें मुम्किन है दफण अगर से हैं अशोग कुमार जी स्वागत है आपका है अगिम जी सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अशोग से हो सब बढ़िया है आप बताएं भाई मेरे क्या सवाल है नर्बानी करके बता दीजे का जड़ा फरमाईए जी एक तो आपने मेरी वाइट को तो आपने अलसी और कालकॉन मगा था। बो बताया था। ठीक है तो मैंने दुनों चीज मगा ली कालकॉन तो शुरू कर दिया और अलसी भी शुरू करी थी, अलसी से कबर्च हो जाता है अच्छा अल्ची कम ले ले थोड़ी कम ले ले या कुछ और मिला वे उसमें हाँ अल्ची में आप धनिया और सौट मिला सकते हैं बराबर की इससे कब फिर नहीं होगा आप इस तरह दें किते दिन होगए खाते वे हाँ नहीं बहुत अच्छा नुस्का है कोई भी दवा लेनी पड़े आप लीजे कब्स मत होने दीजे चाहे ऐलोपेटिक लीजे आप पर काम करना शुरू कर दिया है इसको छोड़ना नहीं पेट ठीक आप नहीं काले कौन से ही अराम होना शुरू हो गया लेकिन अलसी बंद करती मेंने इसलिए कि कब्द हो जाता है ठीक है ठीक है आपको कब्स की दवा भी लेनी पड़े अपने डर्ख से तो ले सकते हैं और कौन सा सवाल हैं नहीं है कि मेरी वाइब को दर्नि सीषी चीन चाती हैं बहुत सारी ठीक है ठीक है बहुत ज्यादा और डाप्टरों को दिखला है उन्होंना का कि दूल से खुश्बू से और यह जो हवा चलती है जब गहों खटते हैं तो उनकी वज़े से चीक आती है वह अलर्जी बताई हूं मुझे अलर्जी चीक है तीसरा सवाल तीसरा सवाल यह है कि पाटर काहूं हूं 50 सल से मुझे एक प्र depressing है अ है पताई कि लेटी में भूब लगए रहती है हर वकुत आच और कबज रहता है तीकि परनों ठीक है चोता सवाल भटाई है हैं जी चौता सवाल बताई चौता सवाल यह है कि मेरी उमर कार्टर साल है मुझे पुड़ी ओर बिमारी नहीं है खुदा के लिए कोई ऐसी दवाई बता दीजेगा जो इंतकाल मेरा बगर बिमारी के हो खुश रहिए हमेशा भगवान आपकी सुरक्षा करे आपकी पत्नी को भी अच्छा करना शुरू कर दिया एक तो आप हमारे साथ जुड़े रहें आप से निवेदन है कि जिन को भी भगवान फाइदा दे वो हमारे साथ जुड़े रहें और जिस दवासे आपको फाइदा हो उसका अपने सारे रिष्टेदारों में दोस्तों में परोसियों में परचार करना है ताकि उन लोगों को भी फाइदा हो सके ठीके बहुत जल्दी आपकी पत्नी अच्छी होने वाले हैं पूरी तरह मेरी दुआ भी है और आपके पास दुआ भी है गौनसिया से उनको फाइदा शुरू हो गया आपके लिए एक नुस्का है देखिए धनिया दोसो गिराम धनिया दोसो गिराम मेथी सो गिराम इसका पौडर बना के रख लें और एक आता है नमक जैतून असली लेना है नकली बहुत मिलता है मजफर नगर वालों बहुत लोग नकली देते हैं आप समझ भी गए होंगे कितना नकली देते हैं तो नमक जैतून असली लेना और इसकी तो पहचान है आपको मेथी और धनिया की मेथी सो गिराम धनिया दोसो गिराम और 100 ग्राम नमक जैतुन लेके अलग से रखे ये पॉर्डर एक चम्मच ले और एक चुटकी या दो चुटकी नमक जैतुन निसे मिलाके रोज एक बार खाएं ज़रुत पढ़ें दो बार भी खा सकते हैं लेकिन मुझे लगता है एक ही बार काफी है बस आप ये खाते रहें ये निसका खतम कर लीजे आपको फाइदा होना मुमकिन है और अगर पेट हमने ठीक कर लिया अपना तो बीमारियां को सो दूर रहती हैं पेट ही तो माँ है बीमारियों की इसे अच्छा कर लिजे और ये निसका अपने पत्नी को भी दे सकते हैं जो कब्द हो रहा है न तो उन्हें भी एक खुराक दिन में दे देंगे तो उनका ये पेट का रोग भी ठीक होना मुमकिन है और क्या सवाल है च्छीके बहुत आती है धर्मपत्र को च्छीकें का पांच-छे महीने आपको दवा अगर कर सकते हैं तो इसके लिए प्रोड़क्ट भी होते है युनानी में बनी मनाई दवाएं भी होती है एक नुसका जो बहुत पिर चलीते हैं मैं सब को बताता हूँ पीपला मूल भी कहते हैं पीपले हैं ये आप 30 गिराम से मिलाकर पाउडर बनाएं और एक चमच छोटा चाय के चमच बरके सुबही खिला दिया करें नाच्टे से भी पहले खाली पेड़ निहार मूँ और एक चमच रात को गरम पानी से देना है ऐसे आदमी को दूद नु अच्छे महीने देना उनके अंदर इम्मिनिटी वी पैदा हो जाएगी तो वो अच्छी हो सकती है